अस्सलाम वालेकुम डियर स्टूडेंट्स। डियर स्टूडेंट्स, आज के लेक्चर में हम integration problems part two trigonometric functions की कुछ क्वेश्चन जो है वो सॉल्व करेंगे। आज के लेक्चर की क्वेश्चन हमारे पास ये है, इंटीग्रेशन ऑफ, सबसे पहला क्वेश्चन है integration of sine square x d x, second question है integration of cos square x d x और थर्ड क्वेश्चन है integration of cot square x d x. सबसे पहले आते हैं फर्स्ट क्वेश्चन की तरफ, integration of sine square x d x. अगर हम डायरेक्ट साइन स्क्वायर एक्स का इंटीग्रेशन मालूम करना चाहें तो हम मालूम नहीं कर सकते। इसके लिए हम, हमें ट्रिग्नोमेट्रिक, ट्रिग्नोमेट्री का फार्मूला जो है वो यूज़ करना होगा। हमारे पास ट्रिग्नोमेट्री की टू फार्मूलाज है, उन फार्मूलाज की मदद से हम क्वेश्चन नंबर वन और टू को आसानी के साथ सॉल्व कर सकते हैं। सबसे पहला फार्मूला है साइन स्क्वायर एक्स हमारे पास बराबर है one minus cos two x divide by two की, यानी sine square x is equal to one minus cos two x divide by two. ये फार्मूला हमारे पास ट्रिग्नोमेट्री में मौजूद है, यहाँ पर ये फार्मूला यूज करेंगे। This is equal to integration of sine square x की जगह हम ये फार्मूला यूज करेंगे one minus cos two x divide by two into d x. अब टू को वन की नीचे अलग लिख लेते हैं और कॉस टू एक्स की नीचे अलग लिख लेते हैं इंटू डी एक्स। अब इन दोनों का इंटीग्रेशन अलग अलग ले लेते हैं, integration of one over two d x minus integration of cos two x divide by two d x. अब यहाँ पर वन ओवर टू कांस्टेंट है, इसको आगे ले आते हैं, one over two integration of d x minus, यहाँ पर भी वन ओवर टू कांस्टेंट है, इसको आगे ले आते हैं, integration of cos two x d x, one over two into यहाँ पर डी एक्स मौजूद है इंटीग्रेशन में, तो इसका इंटीग्रेशन क्या होगा, x minus one over two cos का इंटीग्रेशन है साइन टू एक्स और इसके एंगल का डेरिवेटिव यानी टू एक्स का डेरिवेटिव है टू, वो यहाँ पर मौजूद नहीं है, इसलिए इसको डिनोमिनेटर में लिख लेते हैं, plus c. This is further equal to x into one x divide by two minus sine two x multiplied by one, इससे बनेगा sine two x divide by two into two, इससे बनेगा फोर और प्लस सी। ये इसका आंसर है। अब सेकंड क्वेश्चन की तरफ आते हैं, integration of cos square x dx। जिस तरह हमारे पास ये फार्मूला है बिल्कुल इसी तरह हमारे पास एक और फार्मूला भी है कॉस के लिए। कॉस स्क्वायर एक्स बराबर है one plus cos two x divide by two की। साइन स्क्वायर एक्स इसके बराबर है और कॉस स्क्वायर एक्स इसके बराबर है। ये हाफ एंगल आइडेंटिटीज ये ट्रिग्नोमेट्री में मौजूद है। कॉस स्क्वायर एक्स की जगह हम ये फार्मूला यूज करेंगे, integration of one plus cos two x divide by two into d x. अब टू को वन और कॉस के नीचे अलग अलग लिख लेते हैं into d x, this is equal to, अब दोनों का इंटीग्रेशन अलग अलग ले लेते हैं, integration of one over two d x plus integration of cos two x divide by two d x. अब वन ओवर टू कांस्टेंट है, इसको आगे ले आते हैं, one over two integration of d x plus यहाँ पर भी वन ओवर टू कांस्टेंट है, इसको भी आगे ले आते हैं, one over two integration of cos two x d x. यहाँ पर डी एक्स का इंटीग्रेशन क्या होगा, एक्स होगा, क्योंकि डी और इंटीग्रेशन एक दूसरे के साथ कैंसिल हो जाते हैं, यहाँ पर एक्स आएगा। Plus one over two cos का इंटीग्रेशन है साइन और इसके एंगल का डेरिवेटिव है टू, वो यहाँ पर मौजूद नहीं है इसलिए इसको डिनोमिनेटर में लिख लेते हैं plus c. X multiplied by one x और divide by two plus sine x sine two x multiplied by one, इससे बनेगा sine two x divide by two into two four plus c, इसका आंसर है। अब लास्ट प्रॉब्लम की तरफ आते हैं, integration of cot square x d x. हमारे पास ट्रिग्नोमेट्री में एक फार्मूला मौजूद है, कोसीकेंट स्क्वायर एक्स ये बराबर है one plus cot square x की, ये हमारे पास एक फार्मूला है। अब इस वन को इस साइड पर शिफ्ट कर लेते हैं तो cosecant square x minus one is equal to cot square x. यहाँ पर ये फार्मूला यूज कर लेते हैं, यानी कॉट स्क्वायर एक्स की जगह लिख लेते हैं cosecant square x minus one is equal to cot square x की जगह ये फार्मूला लिख लेते हैं cosecant square x minus one into d x. अब दोनों का इंटीग्रेशन अलग अलग लेते हैं, integration of cosecant square x और d x minus integration of one d x. Cosecant square x का इंटीग्रेशन है minus cot x, minus one का इंटीग्रेशन है एक्स प्लस सी, ये इसका इंटीग्रेशन है। ये थी हमारे पास इंटीग्रेशन की कुछ प्रॉब्लम्स जिनमें Trigonometric functions आई थी और इनका इंटीग्रेशन बगैर ट्रिग्नोमेट्रिक फार्मूला यूज़ की, की बहुत मुश्किल था, लेकिन जिस तरह हमने इंटीग्रेशन की ट्रिग्नोमेट्री की फार्मूलाज को यूज़ किया तो इसका इंटीग्रेशन बहुत आसानी के साथ हमने मालूम कर लिया। इसी तरह की और प्रॉब्लम्स इंशाल्लाह मैं आइंदा लेक्चर्स में आपके साथ शेयर करूंगा। आज के लिए इतना ही काफ़ी है, शुक्रिया।